Hello student, good morning. इस वीडियो में हम Air Pollution या वायु प्रदूषण के बारे में बात करेंगे। वायु विशेषकर जो वायुमंडल में जो वायु उपस्थित होती है उसमें ऑक्सीजन होती है, जिसको हम प्राणवायु भी कहते हैं। और ये जो ऑक्सीजन है ये समस्त जीवों के जीवन के लिए परम आवश्यक होती है। ऑक्सीजन के बिना हम किसी भी तरह के जीवों के जीवन की कल्पना इस प्लानेट पर नहीं कर सकते। और जहाँ तक वायुमंडल में ऑक्सीजन की जो, जो परसेंट की बात है तो ये 20 से 21 परसेंट तक ऑक्सीजन होती है। ऑक्सीजन के अलावा भी बहुत सारी गैसेस होती हैं जिनमें नाइट्रोजन है महत्वपूर्ण रूप से 78 परसेंट, कार्बन डाइऑक्साइड होती है जीरो पॉइंट जीरो तीन परसेंट और जीरो पॉइंट दो परसेंट अन्य गैसेस होती हैं। तो वायु में उपस्थित जो वायु है, वायु में होने वाला कोई भी अवांछनीय परिवर्तन जो जीवों के लिए या जीवन के लिए हानिकारक होता है उसको हम वायु प्रदूषण कहते हैं। ठीक है, यहाँ पर भी आपने देखा होगा अवांछनीय शब्द, अवांछनीय परिवर्तन होगा तो क्या है, प्रदूषण कहलाएगा। तो वायु में होने वाला कोई भी अवांछनीय परिवर्तन जिससे जो वायु है उसकी गुणवत्ता कम होती है, उसकी जो जीवन उपयोगिता कम होती है या नष्ट हो जाती है, उसको हम वायु प्रदूषण कहते हैं। वायु प्रदूषण का कारण वायुमंडल में प्रदूषकों का बढ़ना है। वायुमंडल में बहुत सारे प्रकार के प्रदूषक पाए जाते हैं। ठीक है, तो ये जो वायु के प्रदूषक हैं इनको हम दो भागों में बांटेंगे, जैसे कि हमने जल प्रदूषण में बांटा बांटा। पहला नेचुरल पॉल्यूशन, ठीक है, प्राकृतिक प्रदूषण, दूसरा मानव निर्मित प्रदूषण। जब हम बात करते हैं प्राकृतिक प्रदूषण में तो इसमें बहुत सारे कारण होते हैं, जैसे कोहरा, बिजली का गिरना, धूल भरी आंधियों का चलना या तूफान का आना, चट्टान का टूटना, बाढ़ का आना, दलदल, कीचड़, भूस्खलन, वनाग्नि, ज्वालामुखी, ये सब क्या हैं, प्राकृतिक प्रदूषण हैं वायु के। तो वायु प्रदूषण के कारण हैं। इसके अलावा जो दूसरा प्रकार है वायु प्रदूषण का वो मानव निर्मित प्रदूषण है, मैन मेड पॉल्यूशंस हैं। इसको हम फर्दर तीन भागों में बांटते हैं। एक तो सूक्ष्म कणों के द्वारा, ठीक है, तो वायु प्रदूषण के हम प्रकारों की बात कर रहे हैं तो दो प्रकार के प्रदूषण हो गए वायु प्रदूषण। पहला प्राकृतिक प्रदूषण या नेचुरल पॉल्यूशन, दूसरा मैन मेड पॉल्यूशन या मानव निर्मित प्रदूषण। और जो मानव निर्मित प्रदूषण है, इसको फर्दर हम थ्री पार्ट्स में बांटते हैं। एक तो माइक्रो पार्टिकुलेट पॉल्यूशन या सूक्ष्म कणों द्वारा प्रदूषण, जिसमें तांबा, जस्ता, लोहा, कांच, इस्पात, सीमेंट आदि आते हैं। इसके अलावा जैविक प्रदूषण या बायोटिक पॉल्यूशन, जिसमें फफूंद, फंगस, जीवाणु, बैक्टीरिया और मृत पशुओं के द्वारा वायु प्रदूषित होती है। तीसरा जो मानव निर्मित प्रदूषक के प्रकार हैं, उसको गैसीय प्रदूषण, गैसियस पॉल्यूशन कहते हैं, जिसमें औद्योगिक क्रिया, वाहनों से, कृषि कार्यों से, धूम्रपान से, उत्खनन से, घरों में जो उपकरण उपयोग में लाए जाते हैं उनके द्वारा, पटाखों से, आणविक विस्फोटों से या अन्य किसी दुर्घटना के कारण जो वायु प्रदूषण होता है उसको सम्मिलित करते हैं। तो हमने क्या देखा, यदि हम वायु प्रदूषण के प्रकार की बात करें तो वायु प्रदूषण के दो कारण होते हैं, या तो प्राकृतिक कारण होता है या फिर मानवीय कारण होता है। तो प्राकृतिक और मानवीय दोनों ही कारणों से वायु प्रदूषण होता है। जो प्राकृतिक स्रोत है उसमें मुख्य रूप से जो प्राकृतिक आपदाएँ हैं या विपदाएँ हैं, जैसे धुंध है, कोहरा है, वर्षा ऋतु में बिजली कड़कती है, आंधी तूफान के चलने से धूल उड़ने के कारण या चट्टान आदि टूटने लगती हैं। दूसरा, अत्यधिक वर्षा में से बाढ़ आ जाती है, जिसके कारण कीचड़ दलदल हो जाता है और वर्षा के कारण ही भूस्खलन भी होते हैं। तेज गर्मी में तापमान अधिक के कारण वनों में आग लग जाती है, वनाग्नि। पृथ्वी के अंदर ज्वालामुखी की क्रियाएँ होती हैं, विस्फोट होते हैं, उनसे भी प्रदूषण फैलता है। तो ये क्या है, प्राकृतिक प्रदूषण है। जबकि जो मानव निर्मित प्रदूषण है उसमें हमने तीन प्रकार देखे। सूक्ष्म कणों का द्वारा तो प्रकृति में अनेक प्रकार के छिड़काव रंग करते हैं, फर्नीचरों को चमकाने वाले सॉल्वेंट का उपयोग करते हैं, बहुत सारे और एवापोरेबल जो हाइड्रोकार्बन्स हैं उनका उपयोग करते हैं और ये सब बाष्पित होकर सूक्ष्म कणों के रूप में वायु में मिल जाते हैं, जिससे वायु प्रदूषित होती है। ये सूक्ष्म कण जो होते हैं प्राय तांबा, जस्ता, लोहा, कांच, इस्पात या सेरेमिक्स आदि के होते हैं। जो जैविक प्रदूषण है उसमें जैविक प्रदूषण प्राय सड़े गले पदार्थों में जो फफूंद लग जाती है, फंगस लग जाती है, वो या मृत पशु पक्षियों में जीवाणु बैक्टीरिया उत्पन्न हो जाते हैं, जिससे वातावरण प्रभावित होता है। ये जैविक प्रदूषण होते हैं। इसमें गैसीय पॉल्यूशन, औद्योगिक क्रियाएं, जो इंडस्ट्रियल पॉल्यूशन है उसमें औद्योगिक जो क्रियाएं होती हैं उनमें बहुत सारी हानिकारक प्रकार की गैसें धुआँ, नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स, पोटास के कण, सिलिकॉन, एल्युमिनियम, कैल्शियम आदि के कण वायु में प्रवेश करके वायु को प्रदूषित करते हैं। इसके अलावा जो वाहन है, ऑटोमोबाइल हैं, उनमें तीव्रगामी जो परिवहन के साधन कार हैं, ट्रक हैं, स्कूटर, बस, रेल, वायुयान, सब ये सब क्या डीजल पेट्रोल से चलते हैं और इन ईंधनों के जलने से जो धुआँ उत्पन्न होता है उसमें कार्बन कणों के साथ साथ हाइड्रोकार्बन, नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड्स बनते हैं। ये सब ऑक्साइड्स वायु प्रदूषण करते हैं। इसके अलावा कृषि कार्य जो बायो एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ है उनके कारण भी वायु प्रदूषण होता है। इसमें हम मुख्य रूप से कीटनाशक, इंसेक्टिसाइड्स होते हैं या पेस्टिसाइड्स होते हैं या फर्टिलाइजर्स होते हैं, इनका उपयोग जब हम कृषि में करते हैं तो ये सब वायु में मिलकर वायु प्रदूषण फैलाते हैं, जिससे जीवों की जो श्वसन क्रिया है वो प्रभावित होती है। इसके अलावा जो धूम्रपान किया जाता है लोगों के द्वारा, तम्बाकू, बीड़ी, सिगरेट आदि हैं, उनके कारण भी विषैली गैसें निकलती हैं जिससे वायु प्रदूषित होती है। उत्खनन में हम जानते हैं कि जो खानों से निकलने वाली धातुएँ हैं उनके साथ साथ बहुत सारी विषैली गैसें भी निकलती हैं जो खानों के अंदर और आसपास की जो वायु है उसको प्रदूषित करती हैं। घरों में जो हम ईंधन यूज़ करते हैं, घरों में भोजन पकाते पकाने में जो बर्तन धोने में, कपड़े धोने में, गर्म पानी आदि में जो ईंधन प्रयुक्त होता है, कोयला, केरोसिन या एलपीजी, लकड़ी, गोबर, कंडे आदि कुछ भी यूज़ करें हम, उनमें ऊर्जा निकलती है जिससे विभिन्न गैसें उत्पन्न होती हैं और ये सब क्या करते हैं, वायु प्रदूषण फैलाते हैं। जो घरेलू उपकरण हैं जैसे रेफ्रिजरेटर है, एयर कंडीशनर कंडीशन जो होते हैं, उनमें जो रेफ्रिजरेंट के रूप में, प्रशीतक के रूप में काम में ली जाने वाली गैस होती है वो क्लोरोफ्लोरोकार्बन सीएफसी गैस होती है और ये सीएफसी गैस वायुमंडल में जाके जो एक प्रोटेक्टिव लेयर है हमारे वायुमंडल में ऊपर, ओजोन परत जिसे कहते हैं, उसको क्षय, उसका क्षय करती है, उसको हानि पहुंचाती है। तो ये भी वायु प्रदूषण का एक प्रकार है। इसके अलावा हमने देखा कि जो पटाखे होते हैं वो बहुत सारे सोशल जो गैदरिंग होती है, सामाजिक समारोह होते हैं, जैसे विवाह है, दीपावली है, त्यौहार, दीपावली आदि त्यौहार हैं, उन पर इन पटाखों का उपयोग किया जाता है जिससे कि वायु में कई प्रकार के कण और बाष्प विसर्जित होते हैं जिससे वायु प्रदूषण फैलता है। इसके अलावा हम जानते हैं कि जो आणविक विस्फोट हैं, जो एटॉमिक विस्फोट होते हैं, उनमें <coughs> जैसे परमाणु बम के निर्माण में कई रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स जो तत्व हैं उनका उपयोग होता है और परमाणु बम के विस्फोट के साथ ये पदार्थ वायुमंडल में दूर दूर तक फैल जाते हैं, जो कि जितने भी एनिमल और प्लांट्स हैं उन सब के लिए हानिकारक होते हैं। अन्य जो दुर्घटनाएँ हैं मानव जनित, वो भी वायु प्रदूषण में सहायता करती हैं, जैसे कच्ची और टूटी फूटी सड़कें हैं, इन पर वाहन चलते हैं, धूल कण उड़कर वायुमंडल पहुँच जाते हैं। धूम्रपान के कारण जंतुओं में जैविक क्रियाओं के द्वारा बनने वाली गैसें भी वायु प्रदूषण को बढ़ाती हैं। तो इस तरह ये वायु प्रदूषण के कारण हो गए। इसके बाद हम बात करते हैं वायु प्रदूषण के दुष्प्रभाव, harmful effect of air pollution की बात करें तो जो वायु प्रदूषण है वो वनस्पति, जीव जंतु, कीट, मानव स्वास्थ्य, वायुमंडल, इसके अलावा ऐतिहासिक इमारत हैं, इन सबको प्रभावित करता है। तो हम इन प्रभाव प्रभावों को, जो वायु प्रदूषण के दुष्प्रभाव हैं, उनको हम इस तरह से बांट सकते हैं, जैसे वनस्पतियों पर प्रभाव, जीव जंतु और कीटों पर प्रभाव, मानव स्वास्थ्य पर प्रभाव, वायुमंडल और जल जलवायु पर प्रभाव, ऐतिहासिक जो इमारतें उन पर प्रभाव। तो मोटे मोटे तौर पर वायु प्रदूषण के दुष्प्रभावों को हम इस तरह से देख सकते हैं। तो वनस्पतियों पर यदि दुष्प्रभाव की बात की जाए, वनस्पतियों पर प्रभाव की बात की जाए, तो वायु प्रदूषण के कारण जो प्रदूषित पदार्थ हैं वो वनस्पतियों की जो पत्तियाँ होती हैं उन पर सेटल्ड हो जाते हैं, जिससे उनके जो स्टोमेटा होते हैं, पर्णरंध्र होते हैं, वो अवरुद्ध हो जाते हैं, जिसके कारण वनस्पतियों की बाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया धीमी हो जाती है। इसके अलावा हमने देखा कि जो रेफ्रिजरेटर्स होते हैं, एयर कंडीशंस होते हैं, उनमें एक गैस यूज़ करते हैं, सी एफ सी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, वो जब इनमें से लीक होती है, निकलती रहती है धीरे धीरे, वो वायुमंडल में पहुंचकर ओजोन की परत को नष्ट करती है, जिससे वायु हमारी जो पृथ्वी है उसकी सतह पर तापक्रम बढ़ता है। ठीक है, ओजोन होल का नाम आपने सुना होगा। इस और ये ओजोन होल का जो क्षय होता है उससे जो गर्मी आएगी ज़्यादा पृथ्वी पर, वो भी क्या है, वनस्पतियों पर प्रतिकूल प्रभाव डालती है। इसके अलावा यदि जीव जंतु या कीटों पर दुष्प्रभाव की बात करें वायुमंडल के, वायु प्रदूषण के, तो जो मोटर गाड़ी हैं उनसे जो निकलने वाला धुआँ है या प्रकाश की जो पराबैंगनी किरणें उनकी मात्रा कम हो जाती है, जो जीव जंतुओं को प्रभावित करती है। इसके अतिरिक्त जो पशु चारे पर विभिन्न क्लोराइड यौगिकों का फॉल आउट होता है, उसके कारण ये पदार्थ पशुओं के शरीर में प्रवेश कर जाते हैं, जिससे पशुओं की हड्डियाँ और दांतों में फ्लोरोसिस हो जाता है और उनका वजन घटने लगता है, हड्डियाँ टेढ़ी हो जाती है, पैरों की लंगड़ापन आ जाता है। मानव स्वास्थ्य पर यदि हम Air Pollution की बात करें, इफेक्ट ऑफ ह्यूमन हेल्थ पर बात करें, तो वायु प्रदूषण के कारण मानव तो प्रत्यक्ष रूप से और अप्रत्यक्ष रूप से दोनों रूप से प्रभावित होता है। इसके कारण बहुत सारे लोगों में दमा, सिरदर्द, जुकाम, खांसी, निमोनिया, तपेदिक, फेफड़ों का कैंसर आदि जो भयंकर बीमारियां हैं वो हो जाती हैं। तो इस तरह से मानव स्वास्थ्य पर बहुत ही ज़्यादा दुष्प्रभाव पड़ता है।
वायुमंडल और जलमंडल पर यदि हम प्रभाव की बात करें, effect on atmosphere and climate, तो वायु प्रदूषण के कारण जो जलवायु है वो प्रभावित होती है। वायुमंडल के कारण तापमान में वृद्धि हो जाती है, जिससे मौसम बदलता है, मौसम में बदलाव होता है। इन्वायरमेंटल चेंज या क्लाइमेट चेंज की हम बात करते हैं तो क्लाइमेट चेंज का कारण भी क्या है, जो हम Air Pollution कर रखा है उसकी वजह से क्लाइमेट चेंज होता है। वर्षा का जो चक्र होता है वो भी Air Pollution से प्रभावित होता है। इसके कारण जो ओजोन परत है वो पतली हो जाती है, जिससे बहुत सारी घातक बीमारियाँ, जब ओजोन परत नष्ट हो जाएगी तो जो सूर्य के प्रकाश में पराबैंगनी किरणें वो सीधी जीवों पर पड़ेंगी, तो उससे बहुत सारी प्रकार के कैंसर, त्वचा कैंसर, मोतियाबिंद आदि होने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इसके अलावा जो ऐतिहासिक इमारत हैं उन पर भी Air Pollution का प्रभाव पड़ता है। हिस्टोरिकल जो बिल्डिंग्स होती हैं ये ज़्यादातर संगमरमर से बनी होती हैं और या फिर लाल पत्थर से बनी होती है, और इस पे बनी ये जो इमारतें वायु प्रदूषण से प्रभावित होती हैं, क्योंकि वायु प्रदूषण में हम सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रस ऑक्साइड इस तरह के ऑक्साइड्स होते हैं जो जल वाष्प से मिलकर क्या बनाते हैं, अम्ल बनाते हैं, है ना। और ये जो अम्ल होंगे, ये अम्ल जब पत्थरों पर पड़ेंगे तो उनमें क्षरण होता है। तो इस तरह से जो ऐतिहासिक इमारतें वो वायु प्रदूषण से प्रभावित होती हैं। इसके बाद हम बात करते हैं वायु प्रदूषण के नियंत्रण के उपायों की, measure measures to control air pollution की बात करें तो वायु प्रदूषण को रोकने के लिए कई उपाय किए जाते हैं। जो कारगर उपाय हैं उनकी बात करें तो हरे भरे जो वृक्ष हैं वो वायु प्रदूषण को नियंत्रित करने में सक्षम होते हैं। इसलिए जहाँ पर वायु प्रदूषण की संभावना है वहाँ पर सघन वृक्षारोपण करना चाहिए और जो सौर ऊर्जा से चलते हैं या धुआँ रहित चूल्हे हैं उनका उपयोग करना चाहिए। मोटर कार, वाहन आदि हैं, ये इनमें जो प्रदूषण है उसकी हमेशा लगातार इनको चेक करते रहना चाहिए कि ये कहीं ज़्यादा तो नहीं पॉल्यूशन कर रहे हैं। तो जो आ, सरकारी सिस्टम है उसमें इनकी पॉल्यूशन सर्टिफिकेट जो होते हैं उनको हमेशा चेक करते रहना चाहिए पॉल्यूशन का स्तर, जिससे वायु प्रदूषण क्या हो, कम हो। इसके अलावा जो कारखाने वगैरह हैं उनकी जो चिमनियाँ हैं उनसे जो वायु निकलती, गैसेस निकलती हैं, उनमें फ़िल्टर बैग लगाने चाहिए, जिससे कि जो पार्टिकुलेट पॉल्यूटेंट होते हैं गैसियस गैसों में, उनमें उनको रोका जा सके। तो कारखाने, चिमनी आदि हैं उनमें फ़िल्टर लगाने चाहिए। वाहनों की गति भी औसत रखनी चाहिए, जिससे कम पॉल्यूशन करें, क्योंकि वाहन की गति ज़्यादा होगी तो ज़्यादा ईंधन उपयोग में आएगा तो ज़्यादा पॉल्यूशन होगा। इसके अलावा क्षमता भी कंट्रोल में रखनी चाहिए। इस तरह के जो यातायात में या परिवहन में सामान माल ढुलाई में जो वाहन यूज़ होते हैं, उनमें क्षमता से ज़्यादा वजन नहीं लादा जा, जाना चाहिए। स्वचालित जो वाहन है उनसे निकलने वाले कार्बन कण हैं उनको एग्जॉस्ट पाइप में फ़िल्टर लगाकर कम किया जा सकता है। और औद्योगिक जो प्रदेश हैं उनके चारों ओर हरित पट्टी का विकास किया ना जा किया जाना चाहिए। हरित पट्टी का मतलब बहुत सारे चारों तरफ पेड़ पौधों का रोपण किया जाना चाहिए। दूसरा जो जन चेतना है उसके माध्यम से आम जनता को भी इन प्रदूषणों से के प्रभाव है उनसे अवगत कराया जाना चाहिए, जिससे कि लोगों में वायु प्रदूषण को फैलाने से रोकने की चेतना जागृत हो। वो लोग वायु प्रदूषण को जाने, उसके दुष्प्रभावों को जाने, जिससे उनकी कोई भी एक्टिविटी कर रहे हो उससे पहले वो दो बार सोचें। तो इस तरह से हमने इसमें वायु प्रदूषण के बारे में जाना। आप पढ़िए और देखते रहिए वीडियो। वीडियो लगातार जितने भी आपके टॉपिक है सिलेबस को ख़त्म कराया जाएगा वीडियो के माध्यम से। और वीडियो पूरा देखिए, हमेशा वीडियो देखकर उस पर आप चाहें तो कमेंट कर सकते हैं, अदरवाइज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर कीजिए। Thank you.